हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में दोस्तों हम आपको टीवीएस कंपनी का cash counting machine बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यह टीवीएस कंपनी का cash counting machine है और इसका मॉडल नंबर है C C two three two classic. जी हाँ दोस्तों, तो इस मशीन को मैं आपको ओपन करके भी बताऊंगा और पूरी तरह से ऑपरेट करके भी बताऊंगा दोस्तों। इस ये इसकी पावर कॉर्ड, एक मशीन को साफ करने के लिए छोटा सा ब्रश आता है दोस्तों इसके अंदर, और यह इस तरह से मशीन आता है। अभी मैं फिलहाल इसे पूरी तरह से बाहर निकाल लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे ओपन कर लिया है। इसके साथ दोस्तों मैंने जो बोला था आपको एक ब्रश आता है, इससे आप इसके अंदर की गंदगी साफ कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों इसके साथ इसका मैनुअल आता है। जी हाँ दोस्तों, एक आता है मैनुअल, जिसे पढ़कर आप इसकी सफाई भी कर सकते हो और इसे ऑपरेट कैसे करना है ये भी देख सकते हो। दूसरा दोस्तों इसके साथ एक वारंटी कार्ड आता है और इसका एक वारंटी पॉलिसी इसकी क्या क्या है उसके बारे में पूरा डिटेल इस पॉम्पलेट में दिया है दोस्तों, वो भी आता है। तो आप इसे पढ़कर इजीली ऑपरेट कर सकते हो। अब मैं आपको इसे ऑन करके भी बताऊंगा दोस्तों और इसमें क्या क्या फीचर है वो सभी बताऊंगा। तो फिलहाल मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। इसको प्लगिंग कर रहा हूँ दोस्तों मैं। ये देखिए मैंने प्लगिंग कर दिया है, उधर से ऑन है, बट इसको एक पीछे से छोटा सा स्विच होता है दोस्तों, अभी उसे जब मैं प्रेस करूंगा तो ही ये ऑन होगी। ये देखिए दोस्तों, ये ऑन हो चुकी है। फिलहाल वो सेटअप मोड में है दोस्तों। ये देखिए मशीन पूरी तरह से ऑन हो चुकी है। अब ये मशीन पूरी तरह से यूज करने के लिए रेडी है दोस्तों। तो अभी फिलहाल मेरे पास ये सौ सौ की तीस नोट है दोस्तों। तो इसे गिनने के लिए सबसे पहले तो आप इसका बंडल बना लीजिए अच्छी तरह से। उसके बाद में आपको इसके ऊपर ऐसा रखना है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा रखना है या ऐसा रख देना है, सिर्फ ऐसा रख देना और जब आपको काउंट करना है तब आपको इसको पलटा देना है, वो पूरी गिन लेगी। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए तीस नोट इसने गिन लिया है। जी हाँ दोस्तों, आप ऐसा उठाकर सीधा अगर डालोगे तो वो डायरेक्टली गिनना भी स्टार्ट कर देगी, बट उससे अच्छा आप इस मशीन का जब भी इस्तेमाल करते हो तो, और यहाँ पे सेंसर लगा हुआ है दोस्तों, ये सेंसर के ऊपर आपको नोट नहीं रखनी है, आपको सेंसर के नीचे नोट डालना है। जी हाँ, ये देखिए अभी फिलहाल सेंसर के नीचे है और जब भी आप उसको ऐसा सेंसर के ऊपर करोगे वो नोट काउंटिंग करना शुरू कर देगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें सौ की ही नहीं, मैं आपको पूरे फीचर बताने वाला हूँ। इसमें आप सौ की भी नोट गिन सकते हो। मेरे पास अभी दो सौ वाली फिलहाल तीन ही नोट है दोस्तों, तो वो भी मैं आपको बता दूं। ये देखिए तीन, ये जो डिस्प्ले है दोस्तों, इसमें ये अभी काउंट किए हुए नोट बताएगा और इसके पहले बंडल में हमने जितना काउंट किया, जैसे सौ सौ की हमने तीस नोट काउंट की थी तो प्रीवियस डिस्प्ले बता रहा है दोस्तों। अभी फिलहाल मैं पांच सौ की गिनूंगा तो ये तीन यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि हमने इसके पहले दो दो सौ की तीन currency अपन ने गिने थे। ये देखिए दोस्तों, अभी तीन इधर आ गया, ये प्रीवियस बताता है, पांच सौ की तेईस बता रहा है और प्रीवियस जो इसके पहले जो गिनी थी वो तीन बता रहा है दोस्तों। आप इसे रीसेट दो बार दबाने से ये पूरी तरह से रीसेट हो जाता है। आप कोई भी नोट उठाकर इसके अंदर इजीली गिन सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये नोट गिनने का ही काम नहीं करता है दोस्तों, fake note detection function भी इसके अंदर है। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं सीधा साधा बंदा, मेरे पास तो कोई डुप्लीकेट नोट होगी नहीं, इसलिए मैं फिलहाल इस पेपर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बिल्कुल 500 की नोट की साइज का पेपर है दोस्तों, इसको मैं बीच में डाल देता हूँ। ये आप देखिए, ये देखिए दोस्तों, जैसे ही ये आया ये एरर बता रहा है और अलार्म बता रहा है। इसके अंदर fake note detection भी है। अब इस फेक नोट को निकाल लेता हूँ दोस्तों और इसको उठा के सिर्फ यहाँ पे रख देता हूँ, तो इसने पूरी नोट गिन दिया। सिर्फ अब उसमें की एक कम करना है क्योंकि ये भी इसके काउंटिंग में आ गया था। लेकिन अगर आप मान लो आपके इसमें फेक नोट है और आप गिन रहे हो तो आपको ये यूवी और एमजी फंक्शन जो है दोस्तों ये ऑन होना चाहिए। वैसे ही हमेशा रीसेट करने के बाद ऑन रहता ही है, बट किसी कारण से आपने यूवी को भी ऑफ कर दिए, एमजी को भी ऑफ कर दिए, तो फिर आपका ये फेक नोट नहीं बताएगा। ये देखिए दोस्तों, उसने फेक नोट के साथ 24 नोटा गिन लिया, इसमें एक फेक नोट भी है। इसीलिए दोस्तों यूवी और एमवी ये दोनों भी आपको ऑन रखना ही करेगा, रखना ही पड़ेगा। उसके बाद में दोस्तों अगर आपको बहुत सारी नोट है, यानी आपके पास बहुत सारे छोटे छोटे बंडल है और उसे आपको एक साथ काउंट करना है, तो इसमें ऐड वाला फंक्शन भी है दोस्तों। जैसे मान लो आपने एक छोटा बंडल उठाया, ऐड वाले फंक्शन को ऑन कर दीजिए। ये देखिए अभी 7 नोट आई, 7 नोटा दोनों तरफ बता रहा है दोस्तों। उसके बाद में और एक बंडल लीजिए क्योंकि हमें तो 100-100 का करना होता है। ये देखिए अभी 15 नोट डाला था, 15 इधर बता रहा है और 15 और 7 22 काउंटिंग इधर बता रहा है दोस्तों। फिर और एक बंडल डाल दीजिए। ये देखिए अभी 8 नोट डाला था, पूरे, पूरी काउंटिंग दोस्तों 30 नोट की, क्योंकि मेरे पास ये 30 नोट है आपको पता है, ये इधर फुल काउंटिंग में बताता है। इस मशीन का इस्तेमाल आप इजीली कर सकते हो अपने business में। साथ ही दोस्तों इसका रीसेट बहुत बढ़िया है, एकदम सिंगल बटन पे डबल बटन पे रीसेट हो जाता है। दूसरी बात दोस्तों कि इसमें fake note detector भी है और साथ ही दोस्तों इस मशीन का लाइफ बहुत है, इसमें ज्यादातर मेंटेनेंस का किसी तरह का कोई काम नहीं आता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस के बारे में, तो इसे आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैंने भी इसे ऑनलाइन परचेस किया। ऑनलाइन ये मात्र आपको 6500 रुपए मिल जाएगी। अगर आपको परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी इसे परचेस कर सकते हो। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने जरूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।